सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा है आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। मैं Manju yadav, आपकी हिंदी विषय की अध्यापिका। बच्चों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, पूर्व कक्षा में हमने हमारी हिंदी व्याकरण के पाठ तेरह विशेषण का अध्ययन किया था। आज की कक्षा में हम एक नए पाठ का अध्ययन करेंगे, जिसका नाम है क्रिया। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पाठ को शुरू करने से पहले मैं पिछली कक्षा में पूछे गए प्रश्नों के जवाब बताने जा रही हूँ। प्रश्न था, निम्नलिखित वाक्यों में रेखांकित विशेषण शब्दों के भेदों के नाम लिखिए। वाक्य, नवीन को विदेशी वस्तुओं का शौक है, गुणवाचन विशेषण। हलवाई ने दस किलो लड्डू बनाए, निश्चित परिमाणवाचक विशेषण। दिवाली मेले में बहुत भीड़ थी, अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। उस घोड़े पर मैं बैठूँगा, सार्वनामिक विशेषण। समीर खाकी वर्दी पहने था, गुणवाचक विशेषण। खीर में थोड़ी चीनी और डालो, अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। यह पतंग सिद्धार्थ की है, सार्वनामिक विशेषण। इस बच्चे को प्रथम पुरस्कार मिला, सार्वनामिक विशेषण। वह घर रवि का है, सार्वनामिक विशेषण। दो लड़कियाँ गाना गा रही हैं, निश्चित संख्यावाचक विशेषण। अब हम शुरू करते हैं हमारा नया पाठ, क्रिया। बच्चों, क्रिया का अर्थ होता है काम। आइए हम कुछ उदाहरण देखते हैं और क्रिया का अर्थ समझते हैं। रीना नृत्य कर रही है। क्या कर रही है? नृत्य कर रही है। अनन्या पत्र लिख रही है। क्या कर रही है अनन्या? पत्र लिख रही है। दर्जी कपड़े सिल रहा है। क्या कर रहा है दर्जी? कपड़े सिल रहा है। तनुजा चित्र बना रही है। क्या कर रही है तनुजा? जी हाँ, चित्र बना रही है। दक्ष आम खा रहा है। क्या खा रहा है दक्ष? आम। दादाजी अखबार पढ़ रहे हैं। क्या कर रहे हैं दादाजी? जी हाँ, अखबार पढ़ रहे हैं। गुंजन सैर कर रही है। क्या कर रही है गुंजन? सैर कर रही है। बच्चों, इन वाक्यों में रीना, अनन्या, दर्जी, तनुजा, दक्ष, दादाजी व गुंजन कुछ ना कुछ काम कर रहे हैं। देखा ना आपने और सुना भी कि वे कुछ ना कुछ काम कर रहे हैं। देखिए, रीना क्या कर रही है? नृत्य कर रही है। अनन्या क्या कर रही है? पत्र लिख रही है। दर्जी क्या कर रहा है? कपड़े सिल रहा है। तनुजा क्या कर रही है? चित्र बना रही है। दक्ष क्या कर रहा है? आम खा रहा है। दादाजी क्या कर रहे हैं? अखबार पढ़ रहे हैं। गुंजन क्या कर रही है? सैर कर रही है। इस प्रकार ये सभी कुछ ना कुछ काम कर रहे हैं, यानी अपने अपने कामों में लगे हुए हैं। नृत्य कर रही है, लिख रही है, सिल रहा है, चित्र बना रही है, खा रहा है, पढ़ रहे हैं, सैर कर रही है। इन शब्दों से किसी काम के करने का बोध हो रहा है, यानी कि हमें पता चल रहा है कि ये सब कुछ ना कुछ काम कर रहे हैं या कोई काम हो रहा है। अतः ये शब्द क्रियाएँ हैं।
तो बच्चों, क्रिया की क्या परिभाषा होगी? जी हाँ, जिस शब्द से किसी काम का करना या होना पाया जाए उसे क्रिया कहते हैं। यानी कि वे शब्द जिनसे किसी काम का करना या होना पाया जाए उसे क्रिया कहते हैं। देखिए बच्चों, अब हम यहाँ एक वाक्य के माध्यम से समझेंगे। छवि पुस्तक पढ़ती है। छवि यहाँ क्या है? कर्ता, जो कार्य को करती है। पुस्तक कर्म, जो कार्य छवि कर रही है। पढ़ती है क्रिया, जिससे कार्य के होने का पता चल रहा है। तो यहाँ छवि कर्ता, पुस्तक कर्म, पढ़ती है क्रिया, इन तीनों के मेल से एक वाक्य बना है। देखिए बच्चों, कर्ता किसे कहते हैं हम? काम करने वाले को कर्ता कहते हैं। कर्म, कर्ता जो काम करता है उसे कर्म कहते हैं। क्रिया जिस शब्द से किसी काम के करने का बोध होता है। अच्छे से समझिएगा बच्चों, कर्ता कौन होता है? काम करने वाले को कर्ता कहते हैं। कर्म क्या होता है? कर्ता जो काम करता है उसे कर्म कहते हैं। यानी कि कर्ता जो होता है वह जिस काम को करता है उसे कर्म कहते हैं। क्रिया जिस शब्द से किसी काम के करने का बोध होता है, यानी हमें पता चलता है कि कोई काम हो रहा है, किसी काम के करने का बोध होना क्रिया कहलाता है। तो बच्चों, आपको कर्ता, कर्म और क्रिया के बारे में अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम अपना पाठ आगे बढ़ाते हैं और पढ़ते हैं क्रिया के भेद। क्रिया के दो भेद होते हैं, अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया। पहले हम पढ़ेंगे अकर्मक क्रिया के बारे में, लेकिन सबसे पहले हम अकर्मक क्रिया का अर्थ जानेंगे। अकर्मक, अकर्मक अ जमा कर्मक शब्द से मिलकर बना है। अ का अर्थ होता है बिना और कर्मक का अर्थ होता है कर्म के, अर्थात इसका पूरा अर्थ हुआ कर्म के बिना क्रिया का होना, यानी कि कर्म के बिना क्रिया का होना, जहाँ कर्म नहीं होता वहाँ। अब हम अकर्मक क्रिया को उदाहरण के माध्यम से समझेंगे। देखिए, वाक्य है अंकित सोता है। यहाँ कर्ता क्या है बच्चों? जी हाँ, अंकित, क्योंकि अंकित काम को करने वाला है। सोता है यहाँ क्या है? क्रिया, क्योंकि यह एक काम हो रहा है। तो अंकित सोता है, इस वाक्य में कर्ता है और क्रिया है, लेकिन कर्म नहीं है। यहाँ सिर्फ कर्ता है और क्रिया है, कर्म नहीं है, तो यह अकर्मक क्रिया होती है, जहाँ सिर्फ कर्ता और क्रिया होती है, कर्म नहीं होता है। आइए कुछ और भी उदाहरण देखते हैं। तनिष्क जाती है, आर्जव खाता है, हिमांशु दौड़ता है, दिव्यांशी पढ़ती है, आर्यन लिखता है, मधुकर हंसता है, मोहित खेलता है। तो बच्चों, आपने देखा इन सभी वाक्यों में केवल कर्ता और क्रिया है, कर्म यहाँ पर नहीं है, तो यह अकर्मक क्रिया होती है।
आइए अब अकर्मक क्रिया की परिभाषा देखते हैं। जिस वाक्य की क्रिया को कर्म की आवश्यकता नहीं होती उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं। यानी जिस वाक्य की क्रिया को कर्म की आवश्यकता नहीं होती उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं, जहाँ कर्म नहीं होता है। आप आसान से शब्दों में समझिए, जहाँ कर्म नहीं होता है वहाँ अकर्मक क्रिया होती है। अकर्मक मतलब कर्म के बिना। अब हम सीखेंगे अकर्मक क्रिया की पहचान कैसे की जाती है। दिए गए वाक्य में क्रिया के साथ क्या, किसे अथवा किसको प्रश्न पूछने पर यदि कोई उत्तर ना मिले तो अकर्मक क्रिया होती है। ध्यान से सुनना बच्चों, दिए गए वाक्य में क्रिया के साथ क्या, किसे अथवा किसको प्रश्न पूछने पर यदि कोई उत्तर ना मिले तो अकर्मक क्रिया होती है। जैसे उदाहरण देखिए, मधुकर पढ़ता है। हमने क्रिया से पहले क्या लगाया और पूछा क्या पढ़ता है। आपको कुछ उत्तर मिला यहाँ? मधुकर पढ़ता है, क्या पढ़ता है, कोई उत्तर नहीं मिला, तो यहाँ अकर्मक क्रिया होगी। जहाँ पर क्या, किसे अथवा किसको प्रश्न पूछने पर यदि कोई उत्तर नहीं मिलता है तो वहाँ पर अकर्मक क्रिया होती है। अब हम क्रिया के दूसरे भेद सकर्मक क्रिया के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहले सकर्मक का अर्थ जानेंगे। सकर्मक दो शब्दों के मेल से बना है, स जमा कर्मक। स का अर्थ होता है साथ और कर्मक का अर्थ होता है कर्म के, यानी इसका अर्थ हुआ कर्म के साथ क्रिया का होना। अकर्मक में क्या था? कर्म के बिना क्रिया का होना, लेकिन सकर्मक में कर्म के साथ क्रिया का होना। आइए अब उदाहरण के माध्यम से सकर्मक क्रिया को समझते हैं। उदाहरण है, शौर्य पुस्तक पढ़ता है। यहाँ बच्चों शौर्य कौन है? जी हाँ, कर्ता, जो काम को करने वाला है। पुस्तक यहाँ क्या है? कर्म। पढ़ता है क्या है? क्रिया। तो इस वाक्य में कर्ता, कर्म एवं क्रिया तीनों चीजें हैं, इसलिए यह सकर्मक क्रिया है, यानी सकर्मक कर्म के साथ। आइए सकर्मक क्रिया के कुछ और भी उदाहरण देखते हैं। सुबोध बर्गर खाता है। क्या खाता है? बर्गर। संकल्प पत्र लिखता है। क्या लिखता है? पत्र। मयंक चित्र बनाता है। क्या बनाता है? चित्र। सचिन क्रिकेट खेलता है। क्या खेलता है? क्रिकेट। अंकित ने चोर को पीटा। किसको पीटा? चोर को। विधि रक्षिता को पढ़ाती है। किसको पढ़ाती है? रक्षिता को। मीरा सब्जी बना रही है। क्या बना रही है? सब्जी। तो बच्चों, आपको इन उदाहरणों के माध्यम से सकर्मक क्रिया समझ में आई होगी। आपने देखा कि इन सभी वाक्यों में कर्ता, कर्म और क्रिया तीनों थे।
तो सकर्मक क्रिया की परिभाषा क्या होगी? जी हाँ, जिस वाक्य की क्रिया को कर्म की आवश्यकता होती है उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। जिस वाक्य की क्रिया को कर्म की आवश्यकता होती है, या हम कह सकते हैं क्रिया के साथ कर्म भी होता है, उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। आइए अब हम देखेंगे सकर्मक क्रिया की पहचान किस प्रकार की जाती है। दिए गए वाक्य में क्रिया के साथ क्या, किसे अथवा किसको प्रश्न पूछने पर यदि कोई उत्तर मिले तो वह सकर्मक क्रिया होती है। आइए उदाहरण के माध्यम से देखते हैं। जैसे शुभम पुस्तक पढ़ता है। अब देखिए यहाँ आप क्रिया के साथ क्या, किसे अथवा किसको लगा करके कोई प्रश्न करेंगे। जैसे शुभम पुस्तक पढ़ता है, प्रश्न करेंगे शुभम क्या पढ़ता है, आपको उत्तर मिला जी हाँ पुस्तक। तो आपने देखा अकर्मक क्रिया में हमें कोई उत्तर नहीं मिल रहा था, लेकिन सकर्मक क्रिया में हमें क्या, किसे अथवा किसको लगाकर पूछ, प्रश्न पूछने पर उत्तर मिलता है। तो जहाँ उत्तर मिलता है वह सकर्मक क्रिया होती है और जहाँ उत्तर नहीं मिलता वह अकर्मक क्रिया होती है। तो बच्चों, आज की कक्षा में हमने क्या सीखा? जी हाँ, हमने क्रिया के बारे में सीखा। क्रिया किसे कहते हैं? जिस शब्द से किसी काम का करना या होना पाया जाए उसे क्रिया कहते हैं। क्रिया के दो भेद होते हैं, अकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया। अकर्मक क्रिया का अर्थ होता है कर्म के बिना और सकर्मक क्रिया का अर्थ होता है कर्म के साथ। हम आसान से शब्दों में कह सकते हैं जहाँ कर्ता और क्रिया हो वह अकर्मक क्रिया होती है, लेकिन जहाँ कर्ता, कर्म व क्रिया तीनों चीजें हो वहाँ सकर्मक क्रिया होती है। अब हम करेंगे हमारा आज का कक्षा कार्य। कक्षा कार्य में आप सबसे पहले ऊपर दिनांक लिखेंगे, पाठ चौदह, क्रिया, कक्षा कार्य। प्रश्न एक, क्रिया की परिभाषा लिखिए व उसके दोनों भेदों के नाम लिखिए। उत्तर, जिस शब्द से किसी काम का करना या होना पाया जाए उसे क्रिया कहते हैं। क्रिया के दो भेद होते हैं, अकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया। प्रश्न संख्या दो है, अकर्मक और सकर्मक क्रिया में अंतर बताते हुए प्रत्येक के दो दो उदाहरण लिखिए। उत्तर, आपको अकर्मक क्रिया एवं सकर्मक क्रिया में अंतर बताना है। अकर्मक क्रिया में क्रिया को कर्म की आवश्यकता नहीं होती, जबकि सकर्मक क्रिया में क्रिया को कर्म की आवश्यकता होती है। अकर्मक क्रिया में केवल कर्ता जमा क्रिया होते हैं, सकर्मक क्रिया में कर्ता जमा कर्म जमा क्रिया होते हैं। उदाहरण देखिए अकर्मक क्रिया के, महिमा पढ़ती है, सोहन डरता है।
सकर्मक क्रिया के उदाहरण देखिए। निशा पुस्तक पढ़ती है, जादूगर जादू दिखा रहा है। प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित वाक्यों में से कर्म को रेखांकित कीजिए। यहाँ कुछ वाक्य लिखे हैं जिनमें से आपको कर्म को रेखांकित करना है। वाक्य कुछ इस प्रकार है, माँ ने हलवा बनाया, सिपाही ने चोर को पीटा, प्रतिभा ने भाई को राखी बांधी, जादूगर जादू दिखा रहा है। प्रश्न संख्या चार, निम्नलिखित वाक्यों में क्रिया शब्द को रेखांकित कीजिए व उनके भेद बताइए। यहाँ कुछ वाक्य दिए जा रहे हैं जिसमें आपको सबसे पहले क्रिया शब्द को रेखांकित करना है और फिर उनके भेद का नाम लिखना है। वाक्य कुछ इस प्रकार हैं, भूमिका बर्गर खा रही है, प्रियांशी दौड़ती है, प्राची सोती है, गर्वित ने कुर्सी तोड़ी, कृष्णा ने नाश्ता कर लिया, प्रतिष्ठा फल खा रही है। आपको इन वाक्यों में किसे रेखांकित करना है? जी हाँ, क्रिया को, और फिर उसके बाद उनके भेद के नाम लिखने हैं। आप अपना कक्षा कार्य साफ एवं सुंदर लिखाई में करेंगे। आज के लिए इतना ही। अगली कक्षा में हम एक नया पाठ पढ़ेंगे। धन्यवाद।